Hello guys, welcome back to another video. आज हमारे पास है ये ग्रीन पावर की गाड़ी। इसमें जो कस्टमर का प्रॉब्लम है वो थ्रॉटल का है। चलते चलते गाड़ी पिकअप छोड़ देती है और आइडियल में भी झटके देती है। और mileage problem है कस्टमर का कि जो स्लोप रहते, ब्रिज रहते, उस पर पावर नहीं लेती है। तो ये थ्रॉटल का प्रॉब्लम दिखा ही रहा है, मीटर पे डायरेक्ट लोगो शो, शो कर रहा है। और आइडियल पे भी ये गाड़ी स्टार्ट रहती है, थोड़ी एक दो की स्पीड लेती है। तो आप देख ही रहे हो मीटर में कि इसका एक्सीलेटर का लोगो लगा है और एक्सीलेटर अगर आप हिलाते हो, ठोकते हो तो ये ऑन होता है। तो इसके कारण इसका जो मेन रीज़न है वो थ्रॉटल है। थ्रॉटल में जो सेंसर रहते हो लूज़ हो रहे हैं। तो अब हमेशा की तरह हर एक इलेक्ट्रिक बाइक जैसे इसके भी चार बोल्ट ओपन करते, एमसीबी ऑफ करते, देन ये फ्रंट चार्जिंग कवर निकाल के इसे ओपन करते, बैटरी चेक करेंगे इसका। मेन सबसे पहले बैटरी चार्जिंग सॉकेट निकालेंगे। तो अभी वोल्टेज चेक करते बैटरी की कंडीशन क्या है। तो जो फर्स्ट बैटरी है, इनके जो स्क्रू है बैटरीज के वो रस्टेड है बहुत से, उनमें कार्बन जमा हुआ है, उसीलिए वोल्टेज डायरेक्ट शो नहीं कर रहे हैं। तो पहली बैटरी है thirteen point four eight, okay condition है एकदम। सेकंड बैटरी भी ओके है। अगर ये टेन के नीचे रहती हो तो हमें चेंज करनी पड़ेगी बैटरी। तो ये थर्ड बैटरी जो है शो नहीं कर रही है, वोल्टेज फ्लक्चुएट कर रहा है बहुत सा। तो इसके जो स्क्रूज है वो रस्टेड है, कार्बन है इन पे। तो इसका जो मैक्सिमम वोल्टेज जा रहा है वो सेवन समथिंग जा रहा है, एट पॉइंट फोर। तो ये बैटरी कम्प्लीटली डेड हो चुकी है। और इन जो बैटरी का सेट है गाड़ियों में क्या, इनको डेढ़ साल कंप्लीट हो चुके हैं। तो ये तो वैसे चेंज करनी पड़ेंगे, पर इसमें कि दो बैटरी फ़िलहाल अच्छी है अभी तक। और जो बाकी तीन दो बैटरीज है ये भी ट्वेल्व पॉइंट सेवन मतलब ओके बैटरी है। तो इसमें जो, जो नीचे जो बैटरी दिख रही है आपको नीचे के फ्लोर पे, तो दोनों बैटरी डेड हो चुकी है और एक ऊपर की बैटरी 8.5। तो हमें चेंज करेंगे तो हम इसमें अभी नई बैटरी फिलअप करने वाले हैं। कस्टमर का बजट नहीं था अभी इस वक्त कंप्लीट बैटरी चेंज करने था, इसलिए हम सिर्फ जो डेड बैटरी वही चेंज कर रहे हैं। तो ये बैटरी जो हमने अब नहीं डाल रहे हैं, तो ये ट्वेल्व पॉइंट सेवन वोल्ट, तो इस ये जो बैटरी है ये वन मंथ से कंप्लीट आइडियल पे थी खड़ी, इसीलिए इनका वोल्टेज कम दिखा रहा है। एक बार चार्ज करने के बाद ये बैटरी बैकअप का वोल्टेज बढ़ जाएगा। और तो हम अभी रिटर्न बैटरी कंप्लीट निकालेंगे इसमें के, और देन वही उसी जगह पे बैटरी बैटरीज फिट करेंगे। तो ये जो निकाली हुई बैटरी है, जो डेड बैटरी एट पॉइंट फोर वोल्टेज दिखा रही है, वो कंप्लीट फूल चुकी है, ये चारों भी साइड से फूक चुकी है।
इसी तरह हम नीचे की बैटरी और ये बैटरी का स्क्रू है जो कंप्लीट रस्टेड और कार्बन लगा हुआ है बैटरी को तो हम इनको स्क्रू कम्प्लीटली चेंज कर देंगे अभी। कस्टमर ने आई थिंक इसमें एक अलग बैटरी भी फिट की हुई है। तो इस कारण ये होता है कि वारंटी कंप्लीट आपको मिल नहीं सकती। अगर आप पांचों बैटरी डालते होंगे तो आपको लाइफ भी मिलेंगी और वारंटी भी। आप सिंगल एक बैटरी चेंज करते हो तो आपको वारंटी नहीं मिल सकती इसमें। तो ये बैटरी देखिए आप, ये बहुत पुगजी हो गई और इसका जो कार, ये केबल है, ये कंप्लीट रस्टेड हो चुका है और वो स्क्रू भी नहीं खुल रहा है। तो हम ऐसे छोड़ देंगे, इसमें नया केबल फिट करेंगे, मेड इन इंडिया केबल है और एक इसमें दूसरा टाइप आता है मेड इन चाइना। तो इसकी प्राइसिंग थोड़ी ज़्यादा है पर इसकी लाइफ भी अच्छा और रस्टेड नहीं होता है। तो हम रिटर्न इसमें बैटरी फिट कर दिए और कम्प्लीटली फिट कर देंगे। तो अभी फिर से फिट करने के बाद इसका वोल्टेज चेक करते कंप्लीट तो थर्टीन पॉइंट टू फर्स्ट बैटरी। और जो बैटरी का सीक्वेंस है इसका वीडियो हमने अलग से बनाया वो आप देख सकते हो। तो ये first ter positive terminal to negative terminal जो है इसका जो वोल्टेज आ रहा है वो हमें सिक्सटी थ्री सिक्सटी फोर आ रहा है कंप्लीट, सिक्सटी फाइव समथिंग। तो ये काफ़ी अच्छा परसेंटेज है, मैक्सिमम हमें सिक्सटी सिक्स तक मिलना चाहिए और मिनिमम फिफ्टी एट। अगर फिफ्टी एट होगा तो आपको बैटरी एवरेज बहुत कम मिलेगा। और बैटरी क्लैम्प जो है ये फिट कर देंगे, इससे बैटरी आपकी मूव नहीं होंगी। तो अभी सेकंड प्रॉब्लम जो होता है गाड़ी में एक्सलेटर का, ये देखिए गाड़ी ऑन करने के बाद इसमें थ्रॉटल का प्रॉब्लम दिखा रहा है, लोगो दिखा रहा है, सिंबल सेकंड नंबर का सिंबल आता है। तो इसके कारण हम अभी इसको कंप्लीट जो फ्रंट पैनल है मीटर के आगे का फ्रंट पैनल उसे ओपन करेंगे। इसके नीचे से स्क्रू आते हैं और सबसे मेन तो आप पीछे के खोल लेते हो पर इसका नीचे दस नंबर या आठ नंबर का बोल्ट आता है, इसे भी ओपन करना होता है। ये ओपन करने के बाद एक कंपनी जो अभी इसका थ्रॉटल अवेलेबल नहीं है तो हम इसे अदर कंपनी का थ्रॉटल लगाने वाले। इस कारण इसके जो केबल से कट करके हम स्लीव्स लगा के फिर से कलर टू कलर मैच करेंगे जो कम कम कंप्लीट सप्लाई देता है। ये थ्रॉटल में जो ऑप्शन दिया है तो ये सिर्फ फ्रंट रिवर्स का है, इसमें पार्किंग मोड या वन टू थ्री नहीं है। जो इसमें जो थ्रॉटल फिट करने वाले ये है, अगर ये आपको चाहिए होगा तो आप ये परचेस कर सकते, कॉल कर सकते हो, हमारे पास आपको अवेलेबल मिल जाएंगे। इसकी जो प्राइस है फाइव फिफ्टी रुपीज़ है। तो ये थ्रॉटल में one two three plus parking है और जो आइडियल गाड़ी में लगा हुआ है इसमें सिर्फ रिवर्स और इसका फीचर्स है फ्रंट का। तो इसके जो कनेक्शन है वो कंप्लीट मैच नहीं हो रहे। इसमें तीन केबल दिए नए वाले थ्रॉटल में, तीन कनेक्टर्स, और गाड़ी में जो है दो ही कनेक्टर्स फिट है। तो फिर हम एक जो है वो एक आइडियल रहने देंगे। तो इसका one two three mode on हो चुका है, वर्किंग कर रहे हैं कम्प्लीटली। हम एडिशनल और फ्रंट रिवर्स के लिए रिवर्स पे लगाएंगे, जो एडिशनल फीचर फीचर्स है उसमें पुश बटन का वो भी ऐड कर देंगे।
तो जो कनेक्टर कनेक्टर टू कनेक्टर मैच होता है उसे हम डायरेक्टली लगाएंगे और जो नहीं मैच हो रहा है उसे ओपन करेंगे। जो पुराना थ्रॉटल इसके लिए आगे से एल एन की लगती है तीन या चार नंबर की, उससे हम थ्रॉटल ओपन करेंगे। ये स्क्रू भी इसका रस्टेड हो चुका है, गाड़ी बहुत सालों से खड़ी थी बीच में छः से पाँच सात महीने। ये कम्प्लीटली अभी ओपन होके बाहर निकाल लेंगे और नया एक्सलेटर इसमें फिट करेंगे। इसकी जो गाड़ी की क्वालिटी है बहुत अच्छी है। इसके केबल है उसमें नायलॉन के थ्रेड्स भी दिए केबल के अंदर। अगर आप जलती है गाड़ी या कुछ होती हीट वायर हीट होती है तो उससे प्रोटेक्शन देती है। काफ़ी अच्छी गाड़ी है। तो नए हमने इसमें थ्रॉटल फिट कर दिया अभी ऑन करके देखते हैं। तो जो थ्रॉटल का सिंबल दिखा रहा था अभी वो वहाँ से हट गया है मीटर से। कंप्लीट फीचर्स भी वर्क कर रहे हैं इसमें। One two three plus reverse का फीचर्स भी हमने ऐड कर दिया है इसी थ्रॉटल पे। पुराना थ्रॉटल था उसमें जर्क देने या झटका पड़ता है तो गाड़ी आइडियल पे चलती थी, खड़े खड़े आइडियल में भी गाड़ी वो दो तीन की स्पीड लेती थी। अभी ये कंप्लीट नया हो चुका है और इसे हम रिवर्सली फिट कर देते हैं अभी। सो फ्रेंड्स, ऐसी इन्फॉर्मेटिव देखने के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ शेयर लाइक सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching. मिलते अगली वीडियोज़ में और हर एक इलेक्ट्रिक व्हीकल की वीडियो आपको इस चैनल पे मिल जाएंगे। Thank you friends.